So good morning everyone, my name is ANKIT and today we are going to discuss about the difference between classical conditioning and operant conditioning. Last video में हमने जाना था कि जो ट्रायल एंड एरर थ्योरी जो कि दी थी आपकी थॉर्नडिके ने, वो क्या थी, साथ ही साथ उसके जो भी डिफरेंट एस्पेक्ट्स थे उनके बारे में भी हमने अच्छे से स्टडी की थी। तो आज हम जानेंगे कि जो आपकी classical conditioning है और जो operant conditioning है उसके बारे में क्या-क्या डिफरेंस है, उसके अंदर क्या-क्या डिफरेंस पाए जाते हैं। इससे पहले हम classical conditioning को और operant conditioning को अच्छे से पढ़ चुके हैं। जिन भी बच्चों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन्हें पहले जाकर देख लें, उनका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो आपकी classical conditioning थी वो किसने दी थी? वो एक फिजियोलॉजिस्ट ने दी थी, जो कि थे आपके इवान पावलोव। फिजियोलॉजिस्ट का मतलब है कि ऐसा पर्सन जो कि ह्यूमन बॉडी के बारे में स्टडी करता है, मतलब कि ह्यूमन बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स किस तरह से वर्क करते हैं या उनका आपस में क्या रिलेशनशिप है, इसके बारे में स्टडी करता है। और जो इवान पावलोव थे उन्होंने स्टडी की थी ह्यूमन जो डाइजेशन होता है उसके बारे में स्टडी की थी। तो उन्होंने जब इस बारे में स्टडी की तो उन्होंने पाया कि जब भी एक कुत्ते को खाना दिया जाता है तो क्या होता है कि वो कुत्ता खाने पर तो सेलिब्रेट करता ही है, लेकिन जैसे ही जो पर्सन उसे खाना देने आता था उसको देखते हुए भी उसके मुंह से राल टपकने लगती थी। तो इसके बेसिस पर इवान पावलोव ने अलग-अलग तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए और आगे चलकर अपनी जो classical conditioning की थ्योरी है उसको आगे रखा। ऐसे ही जो हमारी operant conditioning की थ्योरी है उसकी स्थापना किसने की थी? उसकी स्थापना की थी आपके बी एफ स्किनर ने, जो कि एक साइकोलॉजिस्ट थे। साइकोलॉजिस्ट बेसिकली कौन होता है? वो पर्सन होता है जो कि जो ह्यूमन बिहेवियर होते हैं उनको स्टडी करता है कि जो हम ह्यूमंस हैं वो अलग-अलग सिचुएशंस में क्यों कैसा रिएक्ट करते हैं, अपनी प्रतिक्रिया ये जो हमारे इमोशंस होते हैं वो क्यों अलग-अलग तरीके से देते हैं। और जो नेक्स्ट सबसे बड़ा डिफरेंस है दोनों थियरीज के अंदर वो है assumption. मतलब कि जो classical conditioning होती है उसके अंदर ये माना जाता है कि जो कोई भी ऑर्गेनिज्म होता है उसके पास राइट नहीं होता खुद से, मतलब कि वो खुद से डिसाइड नहीं करता कि वो उस लर्निंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करे या ना करे। वो तो बस एक तरह से पैसिव होता है, वो आराम से पड़ा रहता है और जैसे ही कोई स्टिमुलस आता है तो वो उस पर रिएक्ट कर देता है। और साथ ही साथ जितने भी यहाँ पर रिस्पॉन्सेज दिए जाते हैं ऑर्गेनिज्म के द्वारा या डॉग के द्वारा, उसमें वो कैसे होते हैं? वो फिजियोलॉजिकल होते हैं। फिजियोलॉजिकल मतलब कि जैसे कि डॉग के केस में क्या किया था आपके इवान पावलोव ने, उन्होंने किया था कि उसको खाना दिया था तो वो सेलिब्रेट करने लगा था, फिर खाना दिया सेलिब्रेट करने लगा, फिर उसको जो एक बेल थी और खाने को क्या किया, पेयर किया, मतलब कि जैसे ही उसे खाना दिया जाता था वैसे ही बेल बजा दी जाती थी। और इससे क्या हुआ, उस डॉग की क्या हुई, कंडीशनिंग हो गई। धीरे धीरे वो कैसा रिस्पॉन्स करने लगा, वो बेल के बजाते ही सेलिब्रेट करने लगा। तो ये थी आपकी classical conditioning. तो इसमें किस तरह के रिस्पॉन्सेज जनरेट हुए? इसमें फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज जनरेट हुए, क्योंकि जो हमारी भूख है वो भी कहीं ना कहीं हमारे फिजिकल वेलबींग से जुड़ी हुई है, हमारे जो बॉडी है उससे जुड़ी हुई है। तो ये क्या रिस्पॉन्स था? ये था आपका एक फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स। साथ ही साथ जो आपके जॉन वॉटसन थे उन्होंने भी classical conditioning को सपोर्ट किया था, उन्होंने भी कई तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए थे। उन्होंने क्या किया था कि जो आपकी इवान पेवलोव की थियरी है उसको ही ह्यूमंस पर अप्लाई किया था। तो उन्होंने क्या किया था, एक बच्चे को लिया था जो कि था 11 साल का, अल्बर्ट नाम का। उसको क्या था, वो एक रैबिट से बहुत प्यार करता था, उसके साथ खेलता था, बहुत खुश रहता था। लेकिन उन्होंने क्या किया, जब जब उस बच्चे को रैबिट दिखाया जाता था तो वो क्या करते थे, उस टाइम पर एक लाउड नॉइस बजा देते थे। जब ऐसा बहुत टाइम तक किया गया तो क्या पाया गया कि वो बच्चा धीरे-धीरे जब भी एक रैबिट उसके सामने आता था वो डरने लगता था, क्योंकि उसके माइंड के अंदर एक बात छप गई थी कि जैसे ही रैबिट आएगा तो एक तेज आवाज़ आएगी, और जिससे उसके अंदर कैसा रिस्पॉन्स जनरेट होता था, डर का, फियर का। तो इस केस में भी जो एक फियर है वो कैसा रिस्पॉन्स है, वो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है, या हम कह सकते हैं इमोशनल रिस्पॉन्स है। साथ ही साथ जो classical conditioning है इसमें क्या देखा जाता है कि जो रिस्पॉन्स होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का वो खुद नहीं करता, वो खुद ब खुद हो जाता है, मतलब कि वो इनवॉलेंट्री होता है, मतलब कि जिन चीज़ों पर हमारा कंट्रोल नहीं होता, जैसे कि भूख लगने पर मुंह से राल टपकना, सेलिवेट करना, ये सब क्या चीज़ें हैं, ये आपका है इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्सेज। साथ ही साथ आप मान लीजिए अगर आपके सामने एक डरावना सा भूत आ जाए या कोई डरावनी सी चीज़ आए आ जाए तो क्या होगा, ऑब्वियसली आप डर जाएंगे, तो वो भी क्या होगा, इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स होगा। तो ये जो भी रिस्पॉन्सेज थे classical conditioning के अंदर वो कैसे थे, वो इनवॉलेंट्री थे, मतलब कि वो खुद ब खुद हो जाते हैं, हम उन्हें करते नहीं हैं, वो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली हमारे अंदर से आ जाते हैं। साथ ही साथ जो आपके बी एफ स्किनर थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था एक रैट के ऊपर। उसे क्या किया, एक डब्बे के अंदर, जैसा डब्बा आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, उस डब्बे के अंदर उसे बंद कर दिया और उसके अंदर कुछ इस तरह का सेटअप लगाया गया कि जिसके अंदर क्या था, एक लीवर था, लीवर मतलब एक स्विच था जिसको एक स्पेसिफिक तरीके पे दबाने पर ही खाना आता था। मतलब कि मान लो अगर वो स्विच ऐसा था, अगर उसको हम ऐसे दबाएंगे तो खाना नहीं आएगा, ऐसे दबाएंगे नहीं आएगा, ऐसे दबाएंगे तो खाना आएगा। तो इसमें क्या देखा गया कि जब रैट उसमें रहा बहुत टाइम तक तो उसने खुद ब खुद इनिशिएटिव लिया कि वो जाकर वो उस लीवर को दबाए या वो इधर उधर देखे कि खाना किस तरह से आए। तो यहाँ पर कैसा है ऑर्गेनिज्म, यहाँ पर ऑर्गेनिज्म है आपका एक्टिव, मतलब कि वो खुद ट्राई कर रहा है और यहाँ पर उसकी ये इच्छा है कि वो अपनी इच्छा से सीखना चाह रहा है या अपनी इच्छा से बिहेव कर रहा है।
इसलिए हम कहते हैं कि जो आपकी operant conditioning होती है इसके अंदर कैसे रिस्पॉन्सेज होते हैं, वो होते हैं वॉलेंट्री रिस्पॉन्सेज, मतलब कि जो हम खुद ब खुद करते हैं, वो ऑटोमेटिक नहीं होते classical conditioning की तरह, वो हम खुद ब खुद करते हैं, मतलब अपनी इच्छा से करते हैं। और साथ ही साथ जब हम कोई भी रिस्पॉन्स करते हैं या कोई भी बिहेवियर दिखाते हैं तो हमें उसका क्या मिलता है, कॉन्सिक्वेंस मिलता है। जैसे कि जो रैट था उसने जब जब भी जो आपका लीवर था उसको ऐसे प्रेस किया तो उसका क्या रिस्पॉन्स मिला, उसे खाना नहीं मिला। लेकिन जब उसने लीवर को ऐसे प्रेस किया तो उसको क्या रिस्पॉन्स मिला, उसका क्या उसके नतीजा मिला, उसे ये नतीजा मिला कि उसे खाना मिल गया। मतलब कि इससे हमें ये बताया गया कि जो भी हमारी एनवायरनमेंट होते हैं या जो हमारे आसपास के लोग होते हैं, जब भी हम कोई बिहेवियर करते हैं, जब भी हम कोई कार्य करते हैं तो वो हमें उस पर ऑपरेट करते हैं, मतलब कि वो हमें उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस देते हैं। मान लीजिए कोई बच्चा रोज़ लेट उठता है तो क्या होगा, उसके पेरेंट्स उसे डांटेंगे। तो यहाँ पर जो उसके पेरेंट्स हैं वो क्या हुआ, उसका एनवायरनमेंट, और वो इसे कैसे कॉन्सिक्वेंसेस दे रहे हैं, वो उसको दे रहे हैं आपके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस जो कि उसको पसंद नहीं होंगे। और इससे जाके आगे क्या होगा कि उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा, वो उस चीज़ को कंटिन्यू नहीं करेगा। साथ ही साथ जैसे रैट के केस में देखा गया, रैट ने जब जब जो लीवर को ऐसे दबाया तो वो उस वाले बिहेवियर को रिपीट करेगा, क्योंकि उसका जो कॉन्सिक्वेंस आया, जो उसका नतीजा आया वो क्या है, उसे खाने को फूड मिल गया। तो ये था आपका assumptions के तौर पर classical conditioning और operant conditioning के बीच में डिफरेंस, कि classical conditioning में आपका जो ऑर्गेनिज्म होता है वो कैसा होता है, पैसिव होता है, वो इंतजार कर रहा होता है किसी स्टिमुलस का, किसी चीज़ के आने का, और फिर वो रिस्पॉन्ड करे। लेकिन जो आपका operant conditioning में ऑर्गेनिज्म होता है वो कैसा होता है, एक्टिव होता है, वो अपनी मर्जी से पार्टिसिपेट करता है, उसमें उसकी मर्जी है वो पार्टिसिपेट करे या ना करे। जैसे कि ये जो रैट था इसकी मर्जी थी, चाहे आराम से बैठा रहे उस डिब्बे के अंदर, सो जाए, या फिर खाना ढूंढने का प्रयास करे या उससे बाहर निकलने का प्रयास करे। तो अब अगला डिफरेंस ये है कि जो आपका classical conditioning होती है उसके अंदर स्टिमुलस कब आता है, पहले आता है। लेकिन जो operant conditioning होती है उसमें क्या आता है पहले, उसमें पहले आता है बिहेवियर। मतलब कि जैसे हमने डॉग वाले केस में देखा था, पहले क्या हुआ था, पहले फूड दिया गया था डॉग को और उसके ऊपर उसने क्या किया था, सेलिब्रेट किया था। तो क्या आया पहले, फूड आया, और फूड क्या है, एक स्टिमुलस है। ऐसे ही जो operant conditioning वाला केस था उसमें क्या हुआ था, पहले रैट ने बिहेवियर दिखाया था, एक कार्य किया था, जैसे कि उसने लीवर को प्रेस किया था। लीवर को प्रेस करना क्या था, एक बिहेवियर था। साथ ही साथ जो हमारी classical conditioning होती है इसके अंदर हमारा जो इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स होता है, जो मैंने अभी आपको समझाया थोड़ी देर पहले, उसे किससे लिंक किया जाता है, उसे एक स्टिमुलस से लिंक किया जाता है। स्टिमुलस क्या है, फूड है।
और operant conditioning में क्या होता है कि पहले आप बिहेवियर दिखाते हैं, कोई कार्य करते हैं, कोई काम करते हैं, जैसे कि रैट ने क्या किया, लीवर को प्रेस किया और फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस हमें मिलते हैं। तो यहाँ पर किसको लिंक किया जा रहा है, एक बिहेवियर को, एक कार्य को और एक नतीजे को, एक कॉन्सिक्वेंस को। तो ये है आपका अगला डिफरेंस। तो जो अगला डिफरेंस है दोनों थियरीज में वो ये है कि जो आपकी classical conditioning theories थी उसमें किस चीज़ पर focus किया जाता है, उसमें स्टिमुलस पर focus किया जाता है। अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था कि किस तरह से जो एक डॉग था वो after certain period of time जब हम दो चीज़ों को लिंक करते हैं, और दो चीज़ें क्या थी, एक थी आपका फूड और एक थी आपकी बेल। जब हमने उन्हें लिंक किया था तो एक टाइम बाद जो डॉग था वो बेल को बजने पर भी सेलिब्रेट करने लगा था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पूरा का पूरा focus है वो किस चीज़ पर है, वो है आपका स्टिमुलस पर, कि किस तरह से जो स्टिमुलस है वो ऑर्गेनिज्म में से या किसी एनिमल में से एक रिस्पॉन्स को जनरेट करवाए। तो classical conditioning में किस चीज़ पर ध्यान दिया जाता है, स्टिमुलस पर ध्यान दिया जाता है। और जो operant conditioning है उसमें किस चीज़ पर ध्यान दिया जाता है, उस पर बिहेवियर पर ध्यान दिया जाता है, जो भी हम काम करते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा था कि कितने तरह के रीइंफोर्समेंट होते हैं, दो तरह के रीइंफोर्समेंट होते हैं, साथ ही साथ जो पनिशमेंट थी वो भी दो तरह की थी। लेकिन चाहे कितने भी तरह की रीइंफोर्समेंट हो, चाहे कितनी भी तरह की पनिशमेंट हो, उनका मेन मकसद क्या था, या तो जो हमारा बिहेवियर था उसको इंक्रीज़ करना या जो हमारा बिहेवियर था उसको डिक्रीज़ करना। तो दोनों ही केसेस में हमने ये देखा कि जो हमारा बिहेवियर है उसको इम्पैक्ट किया जा रहा है। मेन जो focus है वो किस पर है, बिहेवियर पर है, मतलब कि रिस्पॉन्स पर है। बिहेवियर को ही हम क्या बोलेंगे, रिस्पॉन्स बोलेंगे। तो जो operant conditioning होती है उस पर किस चीज़ पर focus किया जाता है, उसमें रिस्पॉन्स पर focus किया जाता है, और जो classical conditioning है उसमें स्टिमुलस पर focus किया जाता है। इसलिए classical conditioning को कई बार एस टाइप कंडीशनिंग भी बोला जाता है, और जो आपकी operant conditioning होती है उसे किस नाम से जाना जाता है, आर टाइप कंडीशनिंग। तो जो हमारा नेक्स्ट डिफरेंस है वो किस बेस पर है, वो है Implications के बेस पर, कि जो हमारी दोनों थियरी हैं वो किस तरह से रियल लाइफ में हमें इम्पैक्ट करती हैं या फिर हमें फ़ायदा देती हैं। तो जो classical conditioning है उसे हम नॉर्मली तौर पर कैसे यूज़ कर सकते हैं, जो भी एनिमल्स होते हैं, चाहे वो ज़ू में हो, चाहे वो जंगल में हो, चाहे वो आपके पेट एनिमल्स हो, हम उनकी कंडीशनिंग कर सकते हैं classical conditioning के थ्रू। साथ ही साथ कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके अंदर कुछ रिस्पॉन्सेज जो बचपन से जनरेट हो जाते हैं क्योंकि उनके एक्सपीरियंसेस ऐसे रहे होते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक लड़की है जिसके पापा उसकी मम्मी को डांटते हैं बचपन से ही जब से वो छोटी थी, या उसे मारते हैं, तो उस बच्ची के दिमाग में ये हो जाएगा कि जितने भी आपके मेल्स होते हैं, जितने भी फादर्स होते हैं, वो इस तरह से ही होते हैं। तो अगर इस चीज़ को ठीक करना है तो इसमें आप classical conditioning को अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आपके जॉन वाटसन ने हमें करके दिखाया था कि एक बच्चा था जो कि सारी की सारी वाइट चीज़ों से डरता था, तो उन्होंने क्या किया कि जब जब वो खाना खा रहा होता था उस वाइट चीज़ को पहले दिन क्या किया, इतना दूर रखा, और दूसरे दिन क्या किया, थोड़ा पास लाए, जब जब वो खाना खा रहा था और जब तीसरे दिन और पास लाए, चौथे दिन और पास लाए और पांचवें दिन उसके पास ही रख दिया, वो वाइट चीज़ रैबिट हो गई या चूहा हो गया, कुछ भी मान लीजिए। तो धीरे धीरे ये पाया गया कि जो बच्चा था उसके अंदर जो फियर का रिस्पॉन्स था वाइट चीज़ के टूवर्ड्स, वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया। क्योंकि जो यहाँ पर खाने का जो सेटिस्फेक्शन था या जो प्लेजर ऑफ ईटिंग था उसने जगह ले ली फियर की, मतलब कि दोनों के बीच एसोसिएशन हो गया। या बोल सकते हैं जो आपका खाने का प्लेजर था उसने फियर ऑफ वाइट थिंग्स को क्या कर दिया, सब्सटीट्यूट कर दिया, उसकी जगह ले ली। तो इसी तरह से मान लीजिए वो लड़की है, बच्ची है, अगर उसके मन में ये है कि जितने भी फादर्स होते हैं वो इस तरह के होते हैं, तो हम कुछ इस तरह का कर सकते हैं या उसको ऐसी कंडीशनिंग दे सकते हैं, उसे ये बता सकते हैं कि सारे फादर्स ऐसे नहीं होते। तो उससे क्या होगा, उसका जो बिहेवियर है जो कि है हेट्रेड का या डर का टुवर्ड्स मेल्स, या सोचना इस तरह से, या उसकी मेंटेलिटी इस तरह से बन गई है, तो उसको हम चेंज कर सकते हैं। किसके किसके थ्रू कर सकते हैं, classical conditioning के थ्रू। और operant conditioning का तो आपने देखा ही होगा, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, क्लासरूम में यूज़ होता है। जैसे टीचर्स होते हैं वो बच्चों के बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए क्या करते हैं, उसे पनिशमेंट देंगे, उसे रीइंफोर्समेंट देंगे, मतलब कि शाबाशी देंगे। या फिर हमारे घर में भी जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, जब जब हम अच्छा काम करते हैं तो हमें पैसे देते हैं, हमें चीज़ें दिलाते हैं, हमें गेम्स दिलाते हैं। और जब जब हम बुरी चीज़ें करते हैं तो हमारे साथ क्या होता है, हमें थप्पड़ पड़ते हैं या फिर हमारी पिटाई होती है, या हमसे जो भी हमारी अच्छी चीज़ें होती हैं उनको छीन लिया जाता है। तो जो classical conditioning है उसका यूज़ कैसे कर सकते हैं आप, उसका कंडीशनिंग में यूज़ कर सकते हैं, और जो operant conditioning है उसका यूज़ कर सकते हैं रेगुलेशन ऑफ बिहेवियर में। हमने डिफरेंसेस तो पढ़ ली, अब हम ये देख लेते हैं कि जो classical conditioning है और जो operant conditioning है वो दोनों किसका पार्ट है। तो वो है पार्ट behaviorism का। Behaviorism का क्या मतलब है, behaviorism मतलब कि एक सोचने का तरीका है, या कुछ लोग हैं जो कि behaviorism में बिलीव करते हैं, उनका ये मानना है कि जो भी ह्यूमंस होते हैं उनकी लर्निंग कैसे होती है, वो होती है जो भी हमारे आसपास का एनवायरनमेंट है उससे इंटरेक्ट करके, उससे मेल जोल करके, उसके साथ चीज़ें करके। और कोई भी जो लर्निंग होती है किसी भी पर्सन की, उसको हम ये जान सकते हैं कि वो है कितनी, साथ ही साथ उसे कम ज़्यादा भी किया जा सकता है। और वो कैसे हो सकता है, वो ट्रेनिंग के थ्रू किया जा सकता है। तो ये है आपका behaviorism का मतलब। तो जो आपकी classical conditioning थी उसमें भी behaviorism को फॉलो किया जा रहा था, और जो operant conditioning थी उसमें भी behaviorism को फॉलो किया जा रहा था। तो ये है आपकी एक सिमिलैरिटी। तो ये आपके आगे हैं दोनों के बीच डिफरेंसेस एक ब्रीफ फॉर्म में, समरी की फॉर्म में, इनको भी एक बार हम देख लेते हैं। तो classical conditioning में क्या होता है कि आपका इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स को क्या करते हैं, एक स्टिमुलस के साथ क्या करते हैं, पेयर करते हैं या एसोसिएशन करते हैं। और वहीं operant conditioning में क्या होता है कि जो आपका वॉलेंट्री रिस्पॉन्स होता है उसको कॉन्सिक्वेंस के साथ पेयर करते हैं। और जो classical conditioning होती है उसमें क्या होता है, जो हमारा लर्निंग होती है, जो हमारा रिस्पॉन्स होता है वो कैसा होता है, इनवॉलेंट्री होता है, मतलब कि वो खुद ब खुद हो जाता है, हम नहीं करते, अपनी मर्जी से नहीं करते, हम लर्निंग प्रोसेस में खुद से डिसाइड नहीं करते कि हम उसमें पार्टिसिपेट करें या ना करें, वो तो रिफ्लेक्सिवली खुद ब खुद हो जाता है। और वहीं operant conditioning में क्या पाया जाता है कि जो भी हमारा बिहेवियर होता है वो कैसा होता है, वो हम वॉलेंट्री करते हैं, खुद ब खुद करते हैं। साथ ही साथ जो classical conditioning होती है वो कैसी है, पैसिव प्रोसेस है, और जो आपकी operant conditioning है वो कैसी प्रोसेस है, वो एक्टिव प्रोसेस है। साथ ही साथ जो classical conditioning है उसमें क्या होता है, जो न्यूट्रल स्टिमुलस है, मतलब कि वैसा स्टिमुलस जिससे पहले कोई रिस्पॉन्स जनरेट नहीं होता, जैसे कि बेल के केस में हो रहा था कि पहले अगर बेल बजाई जा रही थी तो जो डॉग था वो सेलाइवेट नहीं कर रहा था, लेकिन after a period of time उसी बेल से वो क्या करने लगा, सेलिवेट करने लगा। तो जो आपका न्यूट्रल स्टिमुलस था, बेल थी जो, वो एक टाइम बाद क्या बन गया, कंडीशनड स्टिमुलस बन गया। लेकिन जो operant conditioning होती है उसमें क्या देखते हैं कि जो भी बिहेवियर होता है उसको कम या ज़्यादा किया जाता है। कैसे किया जाता है, रीइंफोर्समेंट देके या फिर पनिशमेंट देके। और साथ ही साथ जो आपकी classical conditioning होती है उसका क्या नाम है एक और, उसका नाम है रेस्पोंडेंट कंडीशनिंग। और जो आपकी operant conditioning है उसका एक और क्या नाम है, इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग। तो I hope आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी thank you so much for watching. Next video में हम जानेंगे थ्योरी ऑफ इंसाइटफुल लर्निंग। बाकी अगर आपको मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ा बहुत भी जानना है तो मैंने एक चैनल स्टार्ट किया है लेट्स फ्लाई के नाम से, वो मेरे बायो में ही दे रखा है। यूट्यूब पे आप सर्च करेंगे या मेरा जो यूट्यूब चैनल है अराइज विद ANKIT उसके अंदर दे रखा है, वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। I hope आपको वो बहुत पसंद आएगा। So thank you so much. बाकी मिलते हैं NEXT VIDEO में। बाय।